शारुक खान की जवान की नई रिलीज डेट को लेकर सुखबुगा हट शुरू हो गई है। शारुक खान की जवान की शूटिंग में लगे हुए हैं और हाली में मुंबई का शेडियूल भी पूरा किया है। शूटिंग जारी है और मेकर्स जल से जल्द फिल्म की शूटिंग खत्म करना चाहते हैं। लेकिन इस मामले में शारुक खान का कुछ और ही कहना है। उन्हें लगता है कि जवान जैसी बिग बजट की फिल्म का काम खत्म होने में ज्यादा वक्त लग जाता है। तो फिल्म को पूरा वक्त मिलना चाहिए और फिल्म के जून वाली डेट को पोस्ट पॉन करके अक्टूबर कर देना चाहिए। लेकिन फिल्म के डारेक्टर अटली का कहना है कि वो फिल्म के फाइनल एडिट जल से जल पूरा कर देंगे। हफ्ते बाद फिल्म के एडिटिंग को देखने के बाद फिल्म के रिलीस डेट को ले कर कोई फैसला ले सकते हैं। आलहिंकि शारुक के फिल्म आक्टूबर के लिए टै होती है तो तभी भी फिल्म को रिलीस करनी के लिए एक सही वक्त रहेगा क्योंकि तब फेस्टिव सीजन का माहौल रहेगा लिहाज़ा जवान को फेस्टिव सीजन का जबरदस्त फायदा मिल सकता है और तो और अगर फिल्म वाकरी में अक्टूबर में थियेटर में पहुंचती है तो शाहरुक की अगले फिल्म डंकी के लिए कम वक्त बचेगा क्योंकि उम्मीद जताई जा रही है कि पठान की तरह ही जवान भी तुफान लाएगी और ये भी पठान की तरह ही पचास दिन से उपर थियेटर में बवाल करेगी ऐसे में डंकी को दिसंबर में रिलीज करना बहुत जल्दी हो जाएगा मसलन देखने वाली बात होगी कि शाहरुक खान की जवान की रिलीज डेट बदल कर किस डेट पर जाती है और अगर ये अक्टूबर में रिलीज होती है तो फिर उनकी नेक्स्ट फिल्म डंकी पर कैसा इंपक्ट पड़ता है खैर अब आप बताईए नीराए नीचे कॉमेंट सेक्शन में शाहरुक खान के फिल्म को जून में ही रिलीज किया जाना चाहिए या फिर अक्टूबर का महीना फिल्म के लिए ठीक रहेगा बॉलिवूड की लेटेस्ट न्यूज, गॉसिप, फिल्म रिव्यूज, सॉंग रिव्यूज के लिए सब्स्क्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं